दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Punjab National Bank में कैश विड्रॉल फॉर्म किस प्रकार भरा जाता है। बहुत सारे लोगों को वहां मैंने देखा है कि दिक्कत होती है और वो फॉर्म भरना नहीं जानते हैं। तो अगर आप भी उनमें से एक हैं तो फॉर्म भरना नहीं जानते हैं तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखेंगे तो आप भी कैश विड्रॉल फॉर्म अर्थात पैसे निकालने वाला फॉर्म भरना सीख जाएंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम आशीष और आपका हमारे इस नए वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप सभी को यहाँ पे डेट डाल लेनी और डेट आपको सही डालनी, नहीं तो बाद में प्रॉब्लम करते हैं। तो डेट जैसे कि यहाँ पे मैं डाल लेता हूँ, आज है यहाँ पे चार जुलाई, यहाँ पे मैं डाल देता हूँ चार जीरो सात और दो हज़ार चौबीस, ये मैंने डाल लिया। उसके बाद यहाँ स्वयं को कितने रुपए देना चाहते हैं तो यहाँ अंकों में नहीं लिखना है, यहाँ शब्दों में लिखना है। शब्दों में यानी हिंदी में या इंग्लिश में। तो यहाँ पे मैं हिंदी में सबसे ज़्यादा लोगों को जानता हूँ वो लिखते हैं, तो हिंदी में मैं आपको बता रहा हूँ दो हज़ार रुपये मुझे निकालने हैं तो दो हज़ार रुपये मैं यहाँ पे लिखूँगा, दो हज़ार रुपये मात्र। ये मैंने लिख लिया ये शब्दों में। और उसके बाद ये रुपये लिखा है, यहाँ पे अंकों में आपको लिखना है दो हज़ार, इस तरीके से अंकों में लिख के एक डंडा खींच देना है। उसके बाद यहाँ अकाउंट नंबर लिखना है, तो अकाउंट नंबर आपका जो भी है वो आप अकाउंट नंबर लिख लीजिएगा। तो यहाँ पे मेरा अकाउंट नंबर जो है वो मैं लिख लेता हूँ। इस तरीके से आपको अकाउंट नंबर अपना लिख देना है। फिर उसके बाद यहाँ पे मैं तीन कट्टस लगा देता हूँ आखिरी के अकाउंट नंबर जो है प्राइवेसी के लिए सुरक्षित रहे। उसके बाद ये खाता धारक के हस्ताक्षर, तो खाता धारक के हस्ताक्षर यहाँ पे आपको कर देने हैं। खाता धारक के हस्ताक्षर ये मैंने अपने कर दिए। उसके बाद नाम, नाम आप हिंदी में लिखते हैं या इंग्लिश में जो भी लिखते हैं, नाम आपको कैपिटल लेटर में यहाँ पे लिख देना है। स्मॉल लेटर में भी लिख सकते हैं, लेकिन मैं प्रेफर करूंगा कि आप कैपिटल लेटर में लिखें जिससे कि सामने वाले को कोई दिक्कत ना हो। इतना आपको इस तरह भर देना है। उसके बाद ये जो एरिया है नीचे, ये देखिए फॉर ऑफिस यूज लिखा है, कार्यालय प्रयोग हेतु। ये सिग्नेचर और बाकी सारी जानकारी जो भी करना होगा वो बैंक कर्मचारी करेंगे। उसके बाद पीछे आ जाना है और यहाँ पे आपको यहाँ पे कुछ नहीं, फॉर्म में कुछ नहीं भरना है। यहाँ पे आपको दो सिग्नेचर कर देने हैं, इस तरीके से दो सिग्नेचर कर देने हैं, या फिर आप एक ही सिग्नेचर कीजिएगा, एक सिग्नेचर वो खुद करा लेते हैं। तो यहाँ पे वो बाद में निशान इस तरीके से बनाएंगे, कहेंगे कि आपको यहाँ साइन कर देना है, आपको साइन कर देना है। और इसके साथ एक चीज़ मैं आपको पिछली वीडियो में बताना भूल गया था और बहुत सारे लोग कंफ्यूज भी हो गए होंगे। तो ये जब आप ये फॉर्म भरेंगे तो इसके साथ आपको पासबुक ले जाना अनिवार्य है, क्योंकि जब आप पासबुक साथ में देंगे तभी ये प्रयोग में आएगी। यहाँ पे लिखा हुआ है, ये देखिए लिखा है यह फॉर्म चेक नहीं है, कृपया पासबुक के साथ प्रस्तुत करें। हालांकि पासबुक में ज़्यादा कुछ वो देखते नहीं है, पासबुक देख के तुरंत वापस कर देंगे, लेकिन ये फॉर्म के साथ आपको पासबुक ले जाना अनिवार्य है। फिर से मैं आपको एक बार रिपीट कर देता हूं। सबसे पहले यहाँ स्वयं को लिखा है, यहाँ पे आपको पैसे डाल देने, कितने रुपए निकालना चाहते हैं ये आपको हिंदी या इंग्लिश में शब्दों में डालना है। उसके बाद यहाँ अंकों में डालना है कितने रुपए हैं, और ये रुपए ये रुपए सेम डालना है। उसके बाद यहाँ डेट जरूर डालनी है और डेट वही डालेंगे जिस डेट को आप बैंक जा रहे हैं। उसके बाद ये अकाउंट नंबर, अकाउंट नंबर आपकी बैंक की पासबुक में मिल जाएगा, वहां से अकाउंट नंबर देख लीजिएगा, डाल दीजिएगा। उसके बाद खाता धारक के हस्ताक्षर, जो भी खाता धारक है उसके हस्ताक्षर यहाँ पे करने हैं, सिग्नेचर। उसके बाद नाम डाल देना है। नाम डालने के बाद सेम सिग्नेचर आपको दो पीछे कर देने हैं और उसके बाद इस फॉर्म को ले जाके कैशियर को दे देना है। उसके बाद आपको पासबुक वापस कर देगा, उसके बाद पैसे भी आपको मिल जाएंगे जो भी आप पैसे निकालना चाहते हैं। इस प्रकार आप बहुत ही आसानी के साथ बैंक में जाकर अपने Punjab National Bank का कैश विड्रॉल फॉर्म भर सकते हैं। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो कृपया करके इस वीडियो को लाइक करें, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करें। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए हमारे चैनल को, साथ में नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पे ऑन जरूर कर लीजिए। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। Thanks for watching my video. जय हिंद, वंदे मातरम, बाय बाय दोस्तों।